हरी का नाम सब नहीं ले सकते हरी का नाम वहीं ले सकता है जिस पर हरी की कृपा हो अगर आप हरी का नाम ले पा रहे हैं तो इसका मतलब है आप पर कृपा है दूसरा नहीं ले सकता है जैसे यह बच्चे बेटे हुआ हैं तो इनको कुछ लोगों ने का वह फिल्मों में कामकरता है एक्टर है तो यह आएगा तो इनने का भी ओ फिल्मी एक्टर आ रहा है तो उसको देखते हैं मैं इनको बताना चाहता हूं कि अगर तुम अपने जीवन में कि जो कुछ भी तुम चाहते हो पाना चाहते हो मैंनाज यहां स्कूल में का था गैतरी स्कूल में का मैं बहुत तो fan जातॉय आ गया पर kind ए घा महोनुजा कि यही बताता हूं कि तुम अपने जीवन में रोज सुबा से लेकी शाम देऊ, तुम चाहतो तुम्हारे नमबर अच्छे है, तुम्हारी पढ़ाई अच्छी हो, तुम्हारी अच्छी नौकरी मिल जाए, तुम्हारी अच्छी बड़े हो कर शादी हो जाए, तुम्हारे अच्छा परिवार हो तो हर वक्त वाहिग्रू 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 कहना हर वक्त चलते पिरते आते जाते या इससे स्कूल जाते हो तो वाहिग्रू कहते हो जाओ एक लड़का मुझे पता नहीं सी कहो है मिलते या शायद परागी पुरूआ मिलते पिछली बार तो जो मैं बोल रहा तो मेरे पास ख़ड़ा बोले लगए तो मैंने तुमको कैसे मालूम है तुमने का कि आपने हमारी स्कूल में आके बताया था तब से मैंने शुरू कर दिया तुमने कुछ हुआ तुमने कहा मेरी नमबर बहुत अच्छा आने लग गए यह तुमको सत्य बता रहा हूँ कि तुम भी करना तुम पढ़ाई नहीं कर पाओगे फिर भी तुमको चाहिए क्यों रुजगार अच्छा मिल जाए कहीं काम करते हो तो वहा कुछ काम अच्छा मिल जाए बस वाहिगरू-वाहिगरू करना हर योम तद्सत कर लेना हर योम तद्सत ये कर लेना अल्ला हुआ अक्वर कर लेना लेकिन वाईगरू हम इसलिए कहते है कि वो सबसे नया नाम है उससे जल्दी फाइदा होता है अल्ला हुआ अक्वर से भी होता है हर योम तद्सत से भी होता है लेकिन वाहिगरू से जल्दी होता है यह आजमाया गया, बहुत सारे लोगों ने इस पे खोज की है तो जो भी बच्चा यह चाहता है कि उसके नमबर अच्छे आए है तो कोशिश करना कि लगातार वाहिगरू, वाहिगरू, वाहिगरू अगर जल्दी फाइदा चाहते हो तो सुपेरे उठना नहाके ज़्यादा ठंडोर नहीं नहापाओ, अपने हाथ मुँ दोलेना पूरब की तरह मुँ करना और पूरब की तरह मुँ करके बैठना जो नाम तुमको अच्छा लगता है हम वाहिगरू उसलिए कहते हैं तुम्हें जल्दी फाइदा होगा जिन लोगों ने आजबाया है, यह यूपी में मुझे बहुत लोग मिले है दुनिया भर में ऐसे लोग है जिनको फाइदा हुआ है जुगत क्या है? कि अपनी आवाज को सुनना जब तुम अपनी आवाज को सुनोंगे तो हरिनाम तुम्हारे कानों से तुम्हारे अंदर जाएगा और अंदर जाके जो तुम्हारे पाप करमें जिनकी वैसे तुम बीमार हो, परेशान हो, गरीब हो उनको धोएगा जो पाप धुलेंगे तो तुम्हारे जीवन मैनंद आएगा काम्याबी आएगी समर्दी आएगी पैसा आएगा सुख साधन आएगे तो ये बच्चों के लिए है दूसरों के लिए भी है लेकिन बच्चों के लिए खास दौर से चोंकि इनके सारा जीवन इनके आगे है तुमको जो भी चाहिए तुम पिता से नहीं परण पिता से मांगना है